हेलो welcome दोस्तों, चलिए आज हम एक्सेल की शुरुआत करते हैं। एक्सेल यदि आप सीखना चाहते हैं तो एक्सेल की कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं, उनको सीखना जरूरी है, समझना जरूरी है। दोस्तों यदि आप एक्सेल की ये 16 बातें जो बताने वाले हैं उनको आप सीख लेते हैं तो एक्सेल आप बहुत ही आसानी से चला सकते हैं। तो दोस्तों एक्सेल सीखने के लिए जो ज़रूरी होता है, जिनके आधार पर एक्सेल को चलाया जाता है, उन्हीं बातों को हम समझने वाले हैं इस क्लास के अंतर्गत। इसलिए आज की क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। इसी के आधार पर हम पूरे एक्सेल में कार्य करेंगे। तो दोस्तों चलिए हम देखते हैं वो महत्वपूर्ण बातें कौन कौन सी हैं।
आइए दोस्तों, आज की क्लास में हम सीखते हैं एमएस एक्सेल क्या होता है। देखिए, एमएस एक्सेल का नाम आप लोगों ने सुना होगा। ये बहुत ही महत्वपूर्ण सॉफ्टवेयर है। कंप्यूटर के क्षेत्र में एमएस एक्सेल जो है एक अपनी विशेष पहचान रखता है। यह MS office software package का एक प्रोग्राम है। एमएस ऑफिस हमने अच्छे से समझाया है पिछले वीडियो में। तो जो एमएस ऑफिस है उसका एक ये पैकेज है, यानी उसका एक प्रोग्राम है। एमएस ऑफिस एक पैकेज है जिसमें बहुत सारे 7 प्रकार के हमने प्रोग्राम बताए थे, उन्हीं में से एक प्रोग्राम आपका एक्सेल है। जो आपका एमएस ऑफिस है एक ग्रुप है और उसके अंतर्गत जो 7 प्रकार के सॉफ्टवेयर प्रोग्राम आते हैं उनमें से एक्सेल जो है वो एक आपका सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है। देखिए आइकॉन में ऑफिस है, उसके अंतर्गत ये 7 हैं, वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, ये बहुत सारे हैं। उनमें से हमारा जो एक प्रोग्राम है वो आपका एक्सेल है। जो इसमें एक्स लिखा हुआ है वो एक्सेल है। कंप्यूटर में एमएस ऑफिस इंस्टॉल करने से एमएस एक्सेल इंस्टॉल हो जाता है। यदि हम अपने कंप्यूटर में एमएस ऑफिस इंस्टॉल करेंगे तो ये 7 प्रकार के सॉफ्टवेयर आ जाएंगे, जिनमें से हमारा एक्सेल भी रहेगा। एक्सेल को अलग से इंस्टॉल नहीं करना है, ऑफिस इंस्टॉल करेंगे तो ये सातों प्रोग्राम आ जाएंगे और हमारा एक्सेल भी आ जाएगा। ये आपका एक्सेल का आइकॉन है। इस तरह का आइकॉन बना होगा आपके कंप्यूटर में यदि एक्सेल इंस्टॉल है तो।
इसका पूरा नाम माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल है। इसे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल कहते हैं, MS Excel. ठीक है, तो आप समझ गए होंगे कि हमको अपने कंप्यूटर में ऑफिस इंस्टॉल करना है तो हमारे कंप्यूटर में 7 प्रकार के प्रोग्राम आ जाएंगे, जिनमें से Word, Excel, PowerPoint, OneNote, Publisher और भी आपके जो 7 हैं वो हैं। आगे देखते हैं, एमएस एक्सेल को माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन के द्वारा विकसित किया गया। जो एमएस एक्सेल है इसे माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन कंपनी ने विकसित किया है, माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा इसे बनाया गया है। देखिए, एक्सेल का आइकॉन हमने बता दिया है, यदि आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल होगा तो इस तरह का आइकॉन दिखाई देगा। एमएस एक्सेल बहुत ही महत्वपूर्ण सॉफ्टवेयर है। इसका यूज गणितीय कार्य करने के लिए किया जाता है। देखिए, जो हमारा एमएस एक्सेल है ये बहुत ही महत्वपूर्ण सॉफ्टवेयर है और इसका जो काम है मुख्य रूप से वो गणित का काम है, यानी गणित वाला कार्य हम इसके अंदर बहुत ही आसानी से और सरलता से कर सकते हैं। जैसे देख लेते हैं, इसका यूज घर में होता है, दुकान में होता है, ऑफिस में होता है, यानी इसका यूज जो है हम कहीं पर भी कर सकते हैं। यदि गणित संबंधी कार्य हमको करना है, प्लस माइनस फार्मूला वाला वर्क करना है, तो हम वहाँ पर एक्सेल का यूज कर सकते हैं। आप उसके लिए कहीं पर भी यदि कंप्यूटर में गणित वाला कार्य कर रहे हैं तो उसमें हम एक्सेल चला सकते हैं, उसमें हम एक्सेल का यूज़ कर सकते हैं। आगे देखते हैं, एमएस एक्सेल की कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं। देखिए, एमएस एक्सेल सीखने के लिए उसकी जो ये महत्वपूर्ण बातें हैं ये आपको याद होनी चाहिए, कंठस्थ होनी चाहिए, आपकी जानकारी में होनी चाहिए, तभी आप एक्सेल सीख सकते हैं। तो इनको बहुत ही ध्यान से समझना है और फिर हम एक्सेल सीखेंगे। सबसे पहली बात है, एक्सेल की फाइल को वर्कबुक कहा जाता है। जो एक्सेल की फाइल होगी उसे हम वर्कबुक कहेंगे। ध्यान रखिएगा, एक्सेल की फाइल को वर्कबुक कहा जाता है। आगे देखते हैं दूसरा, वर्कबुक के अंदर वर्कशीट होती है। वर्कशीट डिफ़ॉल्ट रूप से 3 होती हैं, आवश्यकता पड़ने पर घटा या बढ़ा सकते हैं। देखिए, जो हमारी वर्कबुक है एक फाइल हो गई और फाइल के अंदर फिर आपके सीट होती हैं, वर्कशीट उनको कहा जाता है। 3 सीटें रहती हैं, आवश्यकता पड़ने पर घटा या बढ़ा सकते हैं।
अगला देखते हैं, एक्सेल में जो भी कार्य करते हैं वह वर्कशीट में ही करते हैं। एक्सेल में जितना भी काम होगा तो वर्कशीट में करेंगे, वर्कबुक में नहीं करेंगे, क्योंकि वर्कबुक तो फाइल है, उसके अंदर वर्कशीट है, उसमें हम काम करेंगे। वर्कशीट, अगला देखते हैं, वर्कशीट में बॉक्स बने होते हैं, इन बॉक्स को छोटा या बड़ा कर सकते हैं। बॉक्स को सेल कहा जाता है। जो आपकी वर्कशीट होगी, एक्सेल जब खोलेंगे तो पूरे में बॉक्स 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 बने होंगे, तो वो आपके सेल कहलाते हैं। उनको हम बड़ा और छोटा कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं, सेल के अंदर ही लिखा जाता है। जो हमें कुछ लिखना है तो पूरी सीट में छोटे छोटे बॉक्स होते हैं तो उन्हीं में लिखते हैं। तो जो बॉक्स है उनको सेल कहते हैं। तो जो भी हमको लिखना है तो सेल में लिख सकते हैं, अदर तो कहीं जगह ही नहीं रहती। तो इस तरह जो भी डाटा लिखा जाता है वो सेल में लिखा जाता है। कुछ और बातें हैं, 5 हो गई, छठवीं देखते हैं। सेल जो हमारा है, जो बॉक्स होता है, वो रो और कॉलम से मिलकर बना होता है। जो हमारा सेल है वो रो और कॉलम से मिलकर बना होता है। ठीक है, रो और कॉलम को मिलाएंगे तो सेल बनेगा। आगे देखते हैं, रो लेफ्ट से राइट की तरफ होते हैं। इनका नाम गिनती के अक्षरों से दिया जाता है, जैसे 1 2 3 4 5। ऐसे आपका रो जो होता है वो लेफ्ट से राइट की तरफ होता है और इनका जो नाम है 1 2 3 ऐसे आगे बढ़ता जाएगा रो का। आगे देखते हैं कॉलम। कॉलम ऊपर से नीचे की तरफ होते हैं। कॉलम का जो नाम है वो अंग्रेजी के अल्फ़ाबेट लेटर से दिया गया है, जैसे A B C D E F G H, यानी ऐसे इनका रो का नाम, कॉलम का नाम दिया गया है। रो का गिनती में इसका कैरेक्टर में अंग्रेजी की। अगला है, सेल रो और कॉलम से मिलकर बनता है, इसलिए इसका नाम भी रो और कॉलम से मिलकर बनता है, जैसे A1, A2, B1, B2, C1, C2, ऐसे इनका सेलों का एक नाम होता है और इन्हीं के नाम के आधार पर काम करते हैं हम एक्सेल में, जिसे सेल का एड्रेस कहा जाता है। जो इनका नाम होता है सेल का, उसे सेल का एड्रेस कहा जाता है। सेल का एड्रेस बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसी के आधार पर हम इसमें फार्मूला आदि लगाते हैं। तो हमें सेल का एड्रेस ध्यान रखना है क्या होता है, और आगे कुछ और बातें हैं उनको भी जानते हैं।
तो 10 हो गई। 11वीं जो बात है एक्सेल की महत्वपूर्ण, उसको समझते हैं। एक्सेल में कोई भी कैलकुलेशन सेल के एड्रेस के आधार पर किया जाता है। हमने बताया था कि सेल जो होता है उसका एक एड्रेस होता है, पता होता है, उसके आधार पर ही इसमें कैलकुलेशन होता है। और यदि आप कोई भी कैलकुलेशन करेंगे तो सेल का एड्रेस लिखना पड़ेगा। आगे देखते हैं, एक्सेल में बहुत सारे फार्मूले भी हैं जिनका यूज सेल के एड्रेस के आधार पर कर सकते हैं। एक्सेल में बहुत सारे फार्मूले हैं, सूत्र हैं, उसमें पहले से हैं, वो सूत्र हम लगाते हैं, लेकिन हमें जब सूत्र लगाना है तो सेल का एड्रेस डालना है, वहाँ पर आपको फार्मूले में सेल का एड्रेस लिखना है। आगे देखते हैं, एक्सेल में कोई खाली पेज नहीं होता, पूरे पेज में सेल बने होते हैं। देखिए जो हमारा एक्सेल है, आप खोले होंगे कभी तो उसमें कहीं पर आपको ब्लैंक नहीं मिलेगा, खाली जगह नहीं मिलेगी, पूरे में छोटे छोटे बॉक्स मिलेंगे, वही आपके सेल हैं। एक्सेल सीट को स्प्रेड शीट भी कहा जाता है। ये आपकी जो एक्सेल की सीट है इसे स्प्रेड शीट भी कहते हैं। ये एग्ज़ाम में आपके आता है कई बार, तो ध्यान रखना है एक्सेल की सीट को स्प्रेड शीट। आगे देखते हैं, एक्सेल सीट का आकार बहुत बड़ा होता है। यदि एक सीट को प्रिंट किया जाए तो लगभग कमरे की एक दीवार के बराबर होगी। जो आपकी एक्सेल की सीट है एक, वो बहुत बड़ी होती है। यदि पूरी सीट को प्रिंट कर दें तो लगभग एक कमरे की जो दीवार है उतनी बड़ी वो सीट होती है। तो इस तरह हमारे एक्सेल की कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं, उसको ध्यान रखना है। तो आगे देखते हैं एमएस एक्सेल की कुछ महत्वपूर्ण बातें। हमने 15 बातों को समझ लिया है और आपको ये सारी बातें याद रखना है। यदि ये बातें आप एक्सेल की याद नहीं रखते हैं तो आप एक्सेल नहीं सीख पाएंगे। तो हम आशा करते हैं कि आप ये सारी बातें कंठस्थ कर लेंगे और याद कर लेंगे। तो देखते हैं आगे, यदि ऑफिस 2003 वर्जन की बात करें तो एक्सेल की एक सीट में देखिए जो हमारे एमएस ऑफिस के जो वर्जन हमने बताए थे वो हमने आपको बहुत सारे वर्जन पिछली वीडियो में बताए हैं। वर्जन का मतलब होता है नया मॉडल। 2003 में आया, फिर 2006 में नया मॉडल आया, फिर इस तरह धीरे धीरे विकास हुआ। जो वर्तमान समय में ऑफिस का वर्जन चल रहा है वो 2019 चल रहा है ऑफिस का वर्जन। तो ठीक है, तो ये वर्जन होते हैं। तो हम यदि 2003 की बात करते हैं कि 2003 का जो वर्जन आया था उसमें एक्सेल की एक सीट होती थी, उसमें कितने कॉलम और रो होते थे, ये सारी जानकारी हम देख लेते हैं थोड़ा सा।
तो देखिए कॉलम 256 होते थे, 2003 की बात कर रहे हैं, एक एक्सेल की एक सीट की, तो उसमें 256 कॉलम होते थे और जो रो होते थे वो 65,536 होते थे, रो, कॉलम और रो। अब देखिए जो हमारा सेल है वो कॉलम और रो से मिलकर बना है, तो दोनों का गुणा कर देंगे, रो और कॉलम का, तो सेल निकल आएंगे। जो सेल छोटे छोटे बॉक्स होते हैं उनकी संख्या क्या होती है, देखिए आसान तरीके में याद करवा देते हैं, 16 77 72 16। जो आपके सेल हैं, जो छोटे छोटे बॉक्स हैं, एक सीट में आपके 16 77 72 16 इतने सेल होते थे। तो देखिए रो 65,536 और कॉलम 256 और सेल आपके ये हो गए। तो देखिए अब आप अंदाज़ा लगाइए, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक सीट कितनी बड़ी होती होगी। जब आपके इतने सेल हैं तो पूरी सीट कितनी बड़ी हो गई है ना। तो बहुत बड़ी होती थी सीट, हमने बताया कि कमरे की एक दीवार के बराबर लगभग होती थी। ऑफिस के नए वर्जन 2019 में इसकी संख्या और बढ़ गई है। अब 2019 की यदि हम बात करें तो इसमें सेल और रो की संख्या बहुत बढ़ गई है। अभी हम जब उसको चलाएंगे, प्रैक्टिकल के रूप में आपको दिखाएंगे, तो उसकी पूरी डिटेल बताएंगे, कितने रो हैं कितने सेल हैं। ये अभी आपको अंदाज के लिए हमने 2003 का थोड़ा जानकारी दे दिए हैं। तो आगे देखते हैं, एक्सेल सीखने के लिए एक्सेल की ये बातें जानना बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है, यदि इन सब का प्रैक्टिकल देखना चाहते हैं तो इसके आगे का वीडियो ज़रूर देखें। देखिए हमें यदि एक्सेल सीखना है, एक्सेल बहुत ही ज़रूरी सॉफ्टवेयर, अच्छा सॉफ्टवेयर है, और यदि हमें इसे सीखना है तो सीखने के लिए हमने बताया कि जो हमने ये 16 आपको बातें बताई हैं ये आपको बहुत अच्छे से याद कर लेना है, समझ लेना है। और यदि आपको अभी समझ में नहीं आया, हम जल्दी जल्दी आपको हमने बता दिया है, तो अब हम इसकी आगे वाली क्लास में बहुत ही आराम से धीरे धीरे आपको बताएंगे, जिससे आप आसानी से सीख जाएंगे। तो दोस्तों आगे का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। तो इसी तरह हम आशा करते हैं कि आप हमारे चैनल से जुड़े रहेंगे। धन्यवाद।